Hello students, welcome to all of you in this module. बच्चों, जैसा कि आप लोग सब जानते हैं, आज कार्तिक पूर्णिमा है, Guru Nanak जयंती है। कार्तिक पूर्णिमा का सिख धर्म में विशेष महत्व है, क्योंकि इसी दिन गुरु नानक देव जी का जन्म हुआ था। सिख धर्म में इसे गुरु पर्व के रूप में मनाया जाता है। कार्तिक पूर्णिमा का दिन अपने बहुत ही लाभकारी और शुभ माना जाता है। इस शुभ अवसर पर लोग श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी देवी के साथ चंद्रदेव की भी पूजा करते हैं। ऐसा कहा जाता है, इस दिन पूजा अर्चना और दान पुण्य जरूर करना चाहिए। इस दिन दीप जलाकर घर के आंगन, मंदिरों और नदी के किनारे दीपदान किया जाता है। महीनों से लोग इस दिन आने से पूर्व अपने अपने घरों में कपड़े को इकट्ठा करते हैं, उन कपड़ों को जिनका उपयोग उनके घर में नहीं है, ताकि वो ले जा कर के उसे दान कर सके। और इस दिन वो गंगा किनारे स्नान करते हैं और दान भी करते हैं। इस दिन दीपों से घर को भी सजाया जाता है। ऐसा माना जाता है कि दीपों से घर में सुख समृद्धि शांति का वास होता है। विशेष रूप से इस दिन नदियों किनारे दीप जलाने से जीवन के अंधकार को दूर किया जाता है और ज्ञान की प्राप्ति होती है। हिंदू धर्म में कार्तिक पूर्णिमा का विशेष महत्व होता है। साल भर में कुल बारह पूर्णिमा तिथि आती है, जिसमें कार्तिक पूर्णिमा का खास स्थान होता है और हर वर्ष कार्तिक पूर्णिमा पर देव दीपावली मनाई जाती है। कार्तिक पूर्णिमा को त्रिपुरारी पूर्णिमा भी कहते हैं। दरअसल इस तिथि पर भगवान शिव ने त्रिपुरासुर नाम एक दैत्य का वध किया था और इसलिए इसे त्रिपुरारी पूर्णिमा के नाम से जाना जाता है। कार्तिक पूर्णिमा पर पवित्र नदी में स्नान, दान, ये तो विशेष महत्व है ही, और दीपक जलाने की भी प्रथा होती है। आज यानी 15 नवंबर 2024 को कार्तिक पूर्णिमा है। यहाँ आज काफ़ी गंगा किनारे भीड़ लगी पड़ी है। वैसे नानक जयंती सिख धर्म के प्रथम गुरु और संस्थापक गुरु नानक देव जी के जन्मदिन के उपलक्ष्य में मनाई जाती है। सिखों के प्रथम गुरु गुरु नानक देव जी हैं। इनके अनुयायी इन्हें नानक, नानक देव जी, बाबा नानक, नानक शाह के नामों से संबोधित करते हैं। गुरु नानक देव के पिता का नाम मेहता कालू और माता का नाम तृप्ता देवी था। नानक देव जी की बहन नानकी थी।
नानकी के जन्म के बाद तलवंडी का नाम ननकाना पड़ा। वर्तमान में यह जगह पाकिस्तान में है। गुरु नानक जी का विवाह बटाला निवासी मूलराज की पुत्री सुलखनी से नानक का विवाह हुआ। सुलखनी से नानक के दो पुत्र पैदा हुए, जिनका नाम श्रीचंद और दूसरे का नाम लक्ष्मीदास था। वाहे गुरु अपने चरणों में जीवन गुजर जाए, आपके दिए ज्ञान की पूंजी से हमारी झोली भर जाए। इस तरह से हम लोग बोल करके एक दूसरे को नानक जयंती का अभिवादन करते हैं, शुभकामना देते हैं। Guru Nanak जयंती सिख धर्म के लोगों का महत्वपूर्ण पर्व है, जो गुरु नानक देव जी के जन्मदिन के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। इस वर्ष गुरु नानक जी का 555वीं जयंती मनाई जा रही है, जो सभी के लिए बेहद खास है। बता दें कि गुरु नानक देव जी सिख धर्म के संस्थापक हैं। उन्हें सिख समुदाय के पहले गुरु के रूप में पूजा की जाती है। धार्मिक ग्रंथों में इसे गुरु पर्व या प्रकाश पर्व भी कहा जाता है। गुरु नानक जी ने कहा है कि हर व्यक्ति को हमेशा अच्छे और विनम्र सेवा भाव से अपना जीवन गुजारना चाहिए, अहंकार से बचना चाहिए, क्योंकि यह मनुष्य का सबसे बड़ा दुश्मन है। गुरु नानक जी सभी को एक समान समझते थे। वे महिला और पुरुष में कोई फर्क नहीं करते थे। उनका कहना था कि महिलाओं का अनादर कभी नहीं करना चाहिए। गुरु नानक देव जी ने यह भी कहा कि व्यक्ति को खुद पर कभी भी तनाव को हावी नहीं करना चाहिए। हमेशा तनाव मुक्त होकर काम करना चाहिए, प्रसन्न रहना चाहिए। Guru Nanak जयंती के उपलक्ष्य पर गुरुद्वारे को खास तरीके से सजाया जाता है। इस अवसर पर लंगर और कीर्तन का भी आयोजन किया जाता है। खास करके पंजाब में यह बहुत धूमधाम से मनाया जाने वाला त्योहारों में से एक है। आप देख सकते हैं कि पंजाबी लोग, सरदार लोग कहते हैं, वाहे गुरु जी खालसा, वाहे गुरु जी फतेह, वाहे गुरु जी सतनाम सतनाम सतनाम।